हेलो फ्रेंट्स वेलकुम बेक टो माई चैनल देखे फ्रेंट्स आज मैं सिखाऊंगी आपको मोहरी का एक नया डिजाइन और बहुत ही जादा सिंपल रहने वाला है देखे दोनों तरफ मैंने इसके सिलाई लगाके एक एक चेन बना लिया है अभी मैं क्या करूंगी फ्रें यह जैसे दो इंच यहां पे आ रहा है बिलकुल यहां पे आ रहा है इससे एक इंच इधर एक इंच हो गया देखे यह मैंने एक इंच ओड़ दिया और यह दो इंच इसका इधर आ रहा है तो हम दो इंच यहां से स्टार्ट करेंगे देखे यह मैंने निशान लगाया अब यहां से 2 इंच देखे इस साइड और आगे ऐसे 2 इंच पे इस साइड में निशान लगा लूँगी दूसरी तरफ भी देखे हमारी मार्किंग त्यार हो गया है अब हम क्या करेंगे इसके बीच में फ्रेंज में एक लाइन लगाऊंगी बिल्कुल सीधा सेंटर पॉइंट मे देखे सेंटर ने एक सीधी लाइन बनाऊंगी में देखे हम यहां से अपनी सिलाइ स्टार्ट करेंगे और जो यह हमारा पॉइंट है इसके सामने इस बीच वाली लाइन पे लेके आएंगे देखे और यहां से हम फ्रेंज देखे इसको सीधा करेंगे देखे इस साइड मे इसको लेके आऊँगी और इस मार्किंग से इसको मिला देंगे देखी और फिर से मैं इसके सामने यहां पर लेके आऊँगी आप इसको सीधा करेंगे ऐसे फिर से मैं यहां लेके आऊँगी इसको इसके बिल्कुल सामने लाते रहेंगे और इसके मिलाते रहेंगे सिधा करके ये लास्ट को भी हम लास्ट को भी ऐसे लाएंगे और इस मार्ट से मिलाके मशीन को उतार लेंगे देखिए फ्रेंज अब हम यहां से स्टार्ट करेंगे फ्रेंज इसके एक इंच यहां से देखिए यहां तक मैं इसको लेके आऊँगी यह दो इंच वाला जो माक है वहां तक हमें लेके आना है और फिर नीचे सीधा देखिए फिर से दो इंच वाला जो निचान है वहां पर और फिर सीधा, फिर इसको यहां तक लेके आएंगे, देखिए, यह कम्प्लीट हो जाएगा, और इसको पूरा यहां उतार देंगे, देखिए, हमारा यह डिजाइन बनके बिलकुल त्यार है, देखिए, कितना सुंदर और सिंपल डिजाइन बना है, ऐसे मैंने अपनी दूसरी मूरी को भी त्यार कर लिया है, अभी मैं इसमें सिलाई लगाती हूं फिटिंग के, यहां से मैं 6 इंच रखूँगी और नीचे से कना ना भूले, थैंक यू फर वाचिंग, बाइ